Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31 Tech में। आज के न्यू यूट्यूबर्स के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वो अपना 4000 घंटों का पब्लिक वॉच टाइम कैसे कंप्लीट करें जिससे उनका चैनल मोनेटाइजेशन के लिए जा सके और उसके बाद वो अच्छी खासी अर्निंग कर सकें। तो अगर आप यूट्यूब की जो वीडियोस हैं उनको Google Ads की सहायता से प्रमोट करते हैं तो वहाँ पे उन वीडियोस से जो व्यूज़ आते हैं उनका जो वॉच टाइम होता है वो मोनेटाइजेशन के लिए काउंट नहीं होता। तो इस वीडियो में मैं आपको नया तरीका बताऊंगा जिसमें आप अपने पूरे चैनल को प्रमोट करेंगे Google Ads की सहायता से, ताकि आपका 4000 घंटों का जो वॉच टाइम है वो जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो सके। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें और इस वीडियो को पूरा देखना। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे अपने चैनल को प्रमोट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है और यहाँ पे टाइप करना है ads dot google dot com, enter करना है। ऐसी स्क्रीन आपके सामने ओपन हो जाएगी। इसके बाद हमें यहाँ से साइन इन करना है। साइन इन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद हम अपने जीमेल का जो अकाउंट है, गूगल का जो अकाउंट है, उससे साइन इन कर लेंगे। यहाँ पे जैसे मैं अपने इस अकाउंट से साइन इन कर लेता हूँ। ये मैंने पासवर्ड डाल दिया और इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। मैंने अपना अकाउंट क्रिएट किया हुआ था इस पर, इसलिए मैंने यहाँ पे साइन इन किया है। अगर आपको ये सीखना है कि Google Ads पे कैसे अकाउंट क्रिएट करते हैं तो उसके लिए मैंने वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप वहाँ से जाके ईज़िली उस चीज़ को सीख सकते हैं। इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस हमारे सामने शो हो जाएगा। यह अभी प्रोसेस हो रहा है। इसके बाद हमें यहाँ पे जो प्लस का आइकन दिख रहा है, इससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं, जैसे हम यहाँ पे जो हमारी प्रॉब्लम आ रही थी वीडियोस को प्रमोट कर रहे थे उससे जो व्यूज़ आ रहे थे वो काउंट नहीं होते थे, लेकिन अब यहाँ पे हम अपने चैनल को प्रमोट करेंगे जिससे उस पर जो भी आके आपकी वीडियोस को देखेगा वो वॉच टाइम आपका मोनेटाइजेशन के लिए काउंट हो जाएगा। तो इसके लिए हमें सबसे पहले यहाँ प्लस पे क्लिक करना है। उसके बाद ये न्यू कैंपेन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद हमारे सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। इसके बाद हमें यहाँ पे क्लिक करना है create a campaign without a goal guidance. इसके बाद हमें स्मार्ट पे क्लिक करना है और स्मार्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ये तीन ऑप्शंस आ जाएंगे। तो हमें इनमें से एक्शंस ऑन your website इस वाले को सिलेक्ट करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद ये थोड़ा प्रोसेस लेगा और आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। बिजनेस नेम मांग रहा है, तो जो जिस चैनल को हम प्रमोट करना चाहते हैं उसका जो नाम है वो यहाँ पे डाल देना है। जैसे मैं यहाँ पे अपने चैनल का नाम डाल देता हूँ Vikas31Tech। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
अब ये बोल रहा है कि उस वेबसाइट उस वेबसाइट का यहाँ पे लिंक डाल देना है, जो आपकी यूट्यूब की वेबसाइट है, यूट्यूब का जो चैनल है उसका लिंक यहाँ पे डाल देना है। तो मैंने अपने चैनल का जो लिंक है वो कॉपी किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे उसे पेस्ट कर दूँगा। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ये थोड़ा सा प्रोसेस लेगा। उसके बाद आपके सामने ये ऐसी स्क्रीन ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मोबाइल स्क्रीन पे ऐसे दिखाई देगा और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये डेस्कटॉप पे हमें ऐसी स्क्रीन दिखाई देगी हमारे चैनल की, ठीक है। तो ये नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने ये स्क्रीन खुल जाएगी। इसमें यहाँ पे हेडलाइन दे रखी है कि जो भी आप यहाँ पे जैसे अमेजिंग यूट्यूब वीडियोस हैं, यहाँ पे यहाँ पे हम कुछ भी चेंज कर सकते हैं इनमें। ये फन यूट्यूब चैनल नहीं है, ये टेक का है, तो मैं यहाँ पे टेक लिख दूँगा, टेक यूट्यूब चैनल। मैं आपको चेंज करके दिखा रहा हूँ, आप कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे जो आपका चैनल है जिस बारे में। कुछ हाई क्वालिटी वीडियोस लिख सकता हूँ, हाई क्वालिटी टेक वीडियोस लिख सकता हूँ यहाँ पे। इस हिसाब से आप जो आपको ठीक लगे वो आप चेंज कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप अपना फ़ोन नंबर देंगे, तो मैं यहाँ पे अपना नंबर डाल देता हूँ। इस तरीके से आपकी ऐड दिखाई देगी यहाँ पे। तो इसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ये स्क्रीन आपके सामने ओपन हो गई है। तो यहाँ पे ये टैग्स हैं जो आप अपने चैनल से रिलेटेड यहाँ पे लगा लेंगे। जैसे मेरा ये किड्स का नहीं है, स्पोर्ट्स का नहीं है, फैशन का नहीं है, म्यूज़िक का भी नहीं है, टेक्नोलॉजी चैनल है, ठीक है। और यहाँ पे यूट्यूब चैनल लिख सकते हैं, यूट्यूब वॉच, यूट्यूब चैनल यहाँ पे ऐड कर सकते हैं हम न्यू कीवर्ड थीम करके, यूट्यूब चैनल इस तरीके से हम डाल सकते हैं यहाँ पे। इनमें से एजुकेशन का नहीं है, ट्रैवल का नहीं है, यूट्यूब टेक्नोलॉजी टेक्नो कर सकते हैं। इस तरह से आप कीवर्ड डाल लेंगे यहाँ पे अपने चैनल से रिलेटेड। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पे आप अपनी ऑडियंस को सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे इंडिया है, अगर मुझे यहाँ पे कुछ और सिलेक्ट करना है, कोई और कंट्री सिलेक्ट करनी है तो मैं यहाँ पे डाल दूँगा उसे, उस हिसाब से वो कंट्री आ जाएगी। आप इंडिया में किसी और चीज़ को सिलेक्ट करना चाहते हैं, इंडिया में ही कोई और दूसरा स्टेट, तो आप वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे।
उसके बाद ये स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पे आप अपना बजट जो है वो सिलेक्ट करेंगे। पेज लोड होने के बाद ये ये 472 डेली एवरेज, मंथली मैक्स, ठीक है। इन तीनों में से जो भी आपको बजट सूटेबल लगे उसके अकॉर्डिंग आप बजट सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप अपना बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इस पे क्लिक करके एंटर your own budget पे क्लिक करके यहाँ से अपना बजट भी क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे मैं यहाँ 472 सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये नेक्स्ट पे क्लिक करा। उसके बाद आपका पेज ये ऐसे खुल जाएगा। यहाँ पे कैंपेन नेम आ जाएगा, कैंपेन का नेम आ जाएगा, यहाँ पे कैंपेन गोल आ जाएगा, वेबसाइट आ जाएगी। ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। ये आपकी ऐड का बैनर है, आपकी ऐड ऐसी दिखाई देगी लोगों को। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। मुझे अभी इस पे कैंपेन नहीं लगाना तो मैं इसे नहीं करूँगा। आप जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका ये कैंपेन जो है वहाँ पे, यहाँ पे आपको पेंडिंग शो होगा। जैसे ही गूगल उसे रिव्यू करेगा, अप्रूव कर देगा, फिर आपका कैंपेन स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आपका ये कैंपेन शुरू होगा, लोग आपके चैनल पे आएंगे, आपको व्यूज़ मिलेंगे, तो आपका 4000 घंटे का जो वॉच टाइम है वो जल्दी से जल्दी पूरा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने चैनल को प्रमोट करके अपना वॉच टाइम जल्दी से जल्दी पूरा कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। Thank you.